जब लक्षद्वीप को हड़पने निकले थे पाकिस्तानी जहाज, फिर कैसे बन गया भारत का हिस्सा? क्यों भारतीय टूरिस्टों को लेना पड़ता है परमिट? पीएम मोदी के लक्षद्वीप दौरे की तस्वीरें सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं। अरब सागर में पन्ने की तरह हरा दिखता ये द्वीप समूह वैसे तो भारत का हिस्सा है, लेकिन इस पर बात कम ही हुई। कहा जाता है कि महात्मा गांधी की हत्या के हफ्तों बाद लक्षद्वीप तक इसकी खबर पहुंची। देश के बंटवारे के दौरान पाकिस्तान की नज़र इस पर भी थी। फिर कैसे बना लक्षद्वीप भारत का हिस्सा? भारत पाकिस्तान विभाजन के दौरान जिन्ना चाहते थे कि हैदराबाद, कश्मीर और जूनागढ़ मुस्लिम बहुल होने की वजह से उनके देश में शामिल हो जाएं। सरदार पटेल की हिम्मत और सूझबूझ ने इन रियासतों को भारत से अलग होने से रोक लिया। जब ये बड़े सूबे भारत में मिलाए जा रहे थे, उस दौरान लक्षद्वीप बचा हुआ था। असल में दूरदराज होने की वजह से उस पर दोनों में से किसी देश का ध्यान तुरंत नहीं गया था। दोनों अपनी अपनी तरह से मेनलैंड रियासतों को अपने साथ करने की कोशिश में थे। सरदार पटेल ने अपनी दूरदर्शिता से साढ़े पाँच सौ के करीब रियासतों को भारत में मिला लिया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में अगस्त का आखिर आखिर रहा होगा, जब दोनों ही देशों की इस पर नज़र पड़ी। व्यापार व्यवसाय से लेकर सेफ्टी के लिहाज से भी ये द्वीप समूह काफ़ी ज़रूरी था। पाकिस्तान ने सोचा कि मुस्लिम मेजोरिटी होने की वजह से क्यों न लक्षद्वीप पर कब्जा कर लिया जाए। करीब करीब उसी समय सरदार पटेल का भी इस पर ध्यान गया। उन्होंने दक्षिणी रियासत के मुदालियर भाइयों से कहा कि वे सेना लेकर फटाफट लक्षद्वीप की ओर निकल जाएं। रामास्वामी और लक्ष्मणस्वामी मुदालियर वहां पहुंचे और तिरंगा फहरा दिया। अलग अलग वेबसाइट्स में जिक्र है कि भारत के पहुंचने के कुछ देर बाद ही पाकिस्तानी युद्धपोत भी वहां पहुंचा, लेकिन भारतीय झंडे को फहरता देख वापस लौट गया। इस तरह से लक्काद्वीप, मिनिकॉय और अमीनदीवी द्वीप समूह भारत से जुड़ गया। पहले भी रह चुका मैसूर रियासत का अंग। लक्षद्वीप के मिनिकॉय हिस्से पर मैसूर के टीपू सुल्तान का भी साम्राज्य रह चुका है। साल 1799 में टीपू की हत्या के बाद ये द्वीप ब्रिटिश हुकूमत के अधीन चला गया। भारत का झंडा फहराने के बाद साल 1956 में इसे यूनियन टेरिटरी का दर्जा मिला। भाषा के आधार पर पहले इसे मद्रास रेजिडेंसी ऑफ इंडिया से जोड़ा गया था, क्योंकि द्वीप पर ज्यादा लोग दक्षिणी भाषाएं बोलते थे। साल 1971 में इन आइलैंड्स का सम्मिलित नाम पड़ा लक्षद्वीप। बौद्ध और हिंदू आबादी ने अपनाया इस्लाम। सबसे पहले लक्षद्वीप का जिक्र ग्रीक घुमंतुओं ने किया था। वे इस द्वीप को बेहद खूबसूरत और अनछुआ बताते हुए कहते थे कि वहां समुद्री कछुए का शिकार आराम से हो सकता है। सातवीं सदी के आसपास यहाँ ईसाई मिशनरी और अरब व्यापारी दोनों ही आने लगे और धार्मिक रंगरूप बदलने लगा। इसके पहले यहाँ बौद्ध और हिंदू आबादी हुआ करती थी। ग्यारहवीं सदी में डेमोग्राफी बदली और ज्यादातर ने इस्लाम अपना लिया। फिलहाल यहाँ की पचानवे प्रतिशत पॉपुलेशन मुस्लिम है। भारत के लिए क्यों जरूरी है लक्षद्वीप? छत्तीस छोटे छोटे द्वीपों का ये समूह देश की सुरक्षा के लिहाज से काफी अहम है।
भारतीय सुरक्षा think tank United Service Institution of India के अनुसार, जैसे अंडमान और निकोबार द्वीप प्रशांत से हिंद महासागर में एंट्री और एग्जिट पॉइंट है, उतना ही अहम रोल लक्षद्वीप का भी है। ये अरब सागर में वेंटेज पॉइंट की तरह काम करते हैं। मतलब यहाँ से दूर दूर तक के जहाज़ों पर नज़र रखी जा सकती है। चीन के बढ़ते समुद्री दबदबे के बीच भारत लक्षद्वीप में मजबूत बेस तैयार कर रहा है, ताकि समुद्र में हो रही एक्टिविटी पर नज़र रखी जा सके। क्यों चाहिए होता है परमिट? लक्षद्वीप भले ही भारत का हिस्सा है, लेकिन यहाँ जाने के लिए भारतीयों को भी परमिट की ज़रूरत होती है। LakshadweepTourism की वेबसाइट के मुताबिक, ऐसा वहाँ मौजूद आदिवासी समूहों की सुरक्षा और उनके कल्चर को बचाए रखने की दृष्टि से किया जा रहा है। वेबसाइट के अनुसार द्वीप पर पंचानवे परसेंट आबादी एसटी है। Union territory administration of Lakshadweep में साफ है कि सिर्फ सेना के जवान जो यहाँ काम कर रहे हों, उनके परिवार और सरकारी अधिकारियों को इस परमिट में छूट मिलती है। परमिट लिया जा सकता है। इसके लिए एक फॉर्म भरना होता है जिसकी फीस पचास रुपये है। इसके अलावा की सेल्फ अटेस्टेड कॉपी और पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट चाहिए होता है। परमिट मिलने के बाद ट्रैवलर को लक्षद्वीप पहुंचकर पुलिस थाने में उसे सबमिट करना होता है। ट्रैवल एजेंट की मदद से कोच्चि से भी परमिट बनाया जा सकता है।